नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं ममता आप सब का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल अर्बन सिटी देशी हम पर आज हम बनाएंगे अद्रग और मिर्श का अचार ये अचार बहुत ही स्वादिश होता है बहुत ही लाजवाब होता है जो कोई इसको एक बार खाता है वो बार बार इसको बनाता है लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सब से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आपके कमेंड्स की बेट रहती है एक मौटिवेशन मिलता है अच्छी अच्छी रेसिपीस आपके लिए लाने का मन करता है तो प्लीज कमेंड करना बिल्कुल मद भूला कीजिए चलिए टाइमना वेर्ज करते हूंगे स्चार करते है अपना अध्रक और मिर्च का अचार अद्रक और मिर्च का अचार बनाने के लिए मैंने यहां 200 ग्राम अद्रक लिया है उसको मैंने लंबे-लंबे पीसिज में काट लिया है इस तरह से इसी तरह मैंने 200 ग्राम मिर्च लिया है उसको भी मैं लंबे-लंबे पीसिज में काट लूँगी पहले मैंने इसका डंठल उतारा है और उसके बाद मैंने इसको दो भागों में डिवाइड किया है इस तरहां से डिवाइड करने के बाद मिर्च का साइज थोड़ा बड़ा रहता है लेकिन अगर आपको ये साइज पसंद है तो आप ऐसे रखिए इसको चार भागों में डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि मुझे पतली पतली मिर्च पसंद है अगर आपकी मिर्च जादा लंबी है तो आप उसको सेंटर में से भी कट कर सकते हैं इसी तरह मैं अपनी सारी मिर्चों को कट कर लूँगी मैंने अपनी सारी मिर्चे कट कर ली है अब एक मैं बड़ा बाउल लूँगी बड़े बाउल में मैं इनको सबको पलट दूँगी मैंने अपना अद्रक और मिर्च दोनों इसमें पलट दिये है इसमें मैं नमक दो चमच नमक एड़ किया है मैंने देड़ चमच राई आड़ कर रही हूँ आदा चमच हल्दी आड़ की है दो टेबल स्पून मैंने यहां सरसो का तेल लिया है सरसो का तेल टेस्ट को अचार के बहुत बढ़ा देता है और इसको हम मिक्स करेंगे अगर आपको सरसो का तेल पसंद नहीं है इसकी महक अच्छी नहीं लगती तो आप इसको अच्छे से गरम कीजिए बॉयल आने तक गरम कीजिए तेल को और इसको थंडा होने के बाद आप अचार में पलट देजिए उससे इसकी महक चली जाएगी इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स इस तरह से करेंगे कि इसके सारे मसाले हमारे मिर्च और अद्रक पर अच्छे से राप हो जाएं अच्छे से चर जाएं तांकि सब बिल्कुल एक्वल टेस्ट आए हर जगहां तो इसके बाद हम यहां दो बड़े चमच हमने सिरका लिया है, यहां पर हम इसलिए लेते हैं, क्योंकि यह हमारे अचार की लाइफ को बढ़ा देता है, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है, मैंने यहां दो लैमन भी निचोड कर रस निकाल लिया है, अब मैं इसमें यह लेमन का रस जो मैंने निचोड कर रखे हुए थे वो डाल लूँगी यह तो इसके लिए सिर्फ लामन का रस ही काफी रहता है लेकिन सिर्का अचार की लाइफ को बढ़ाने के लिए और इसके टेस्ट को इंक्रीज करने के लिए बहुत ही अच्छा है बहुत ही बढ़िया है और अब यह हमारा अचार एक तरह से बन गया है लेकिन दो दिन के बाद इसका टेस्ट बहुत इंक्रीज हो जाएगा इसका रंग बहुत बढ़ जाएगा बहुत अच्छा हो जाएगा इसका रंग इसको यह तो हम ऐसे ही खा सकते हैं अभी भी लेकिन दो दिन के बाद हम हम इसको अगر खाएंगे तो हम इस तेस्ट का मजा ले पाएंगे जो इसमें स्ट भी अप्शूल टेस्ट होता बार हमनेां निकाल लिया है अचार या चटमिया कांश के रचाचे लिया या फिर चिनी